सर, मैंने बाबा जगताप के कॉल रिकॉर्ड चेक किए हैं सर। एक लॉयर का नंबर मिला है, बाबा इससे रेगुलर टच में है, हरीश नायक नाम है उसका।
बहुत बड़ा लॉयर है क्या?
नहीं सर, ये बाबा एक नंबर का झोलर आदमी है, इसके ऊपर बहुत सारे केस चल रहे हैं। हरीश नायक यही सब केस हैंडल करता है। लेकिन सर इंटरेस्टिंग बात यह है कि हरीश नायक इंद्रजीत की फैमिली का भी लॉयर है।
नायक साहब, ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा कोइंसिडेंस नहीं है क्या आप ही के एक क्लाइंट जगताप ने आप ही के दूसरे क्लाइंट इंद्रजीत की सुपारी दे दी, जबकि दोनों का एक दूसरे से कोई वास्ता भी नहीं है।
देखिए इंस्पेक्टर साहब, अगर मैंने जगताप को सुपारी दी भी है, वो भी इंद्रजीत की, तो इंद्रजीत तो जिंदा है।
सुपारी देना भी तो क्राइम है ना।
देखिए सर, आप इंद्रजीत के फैमिली मैटर पर इन्वेस्टिगेशन करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
कैसा फैमिली मैटर?
इंद्रजीत जी सनी की धमकियों से बहुत परेशान थे। वो अपनी प्रॉपर्टी को तीन हिस्सों में बांटने वाले थे ताकि सनी का मुंह बंद कर सके।
लेकिन इंद्रजीत ने हमें इस बारे में कुछ नहीं बताया।
देखिए, ना तन्वी है ना उसका बच्चा। वो सोचते थे कि बिना वजह उस बेटे से क्या बात की जाए जो पहले से नाराज़ है।
मतलब?
देखिए, मेरा नाम नहीं आना चाहिए, मैं आपको बता रहा हूँ।
बताइए।
नकुल जानता था कि जगताप मेरा क्लाइंट है और उसने मुझसे इस बारे में कई बार पूछा भी था।
सर ये इंद्रजीत प्रॉपर्टी में तन्वी के बच्चे को भी हिस्सा देने वाला था, आखिर ये बात नकुल को कैसे पता चली?
सर, इंद्रजीत की कीप मनीषा से।
सर सर पापा मुझसे और गौरव भैया से एक एक रुपए का हिसाब लेते हैं और खुद खुद अपनी अय्याशियों पर आंखें बंद करके पैसे उड़ाते हैं। सर सर मुझे बस इसी बात का डर था कि अगर ऐसा ही लगा रहा तो पापा एक ना एक दिन हमें डुबो देंगे। इसलिए सर मैंने मनीषा को पैसे दिए पापा की जासूसी करने के लिए।
इंद्रजीत जी ने जब मुझसे अपनी प्रॉपर्टी तीन हिस्सों में बांटने की बात की तो ये बात मैंने नकुल को बता दी।
और जब ये न्यूज़ तुम्हें मिली तुम्हें लगा कि यार नुकसान हो जाएगा और तुमने सुपारी दे दी।
सुपारी?
हरीश ने हमें सब बता दिया है।
नकुल जानता था कि जगताप मेरा क्लाइंट है और उसने मुझसे इस बारे में कई बार पूछा भी था।
सर हरीश से तो मेरा कभी कोई काम भी नहीं पड़ता, वो मैं उसके पास क्यों जाऊंगा? सर वो मुझे फंसा रहा है सर, गौरव भैया के कहने पर।
लेकिन गौरव ऐसा क्यों करेगा?
सर क्योंकि गौरव भैया ही हमेशा हरीश से डील करते हैं। सर मैं कह रहा हूं आपसे, गौरव भैया ने ही पापा की सुपारी दी है। अब आप खुद ही सोचिए ना सर, जिस आदमी से मैं मिलता तक नहीं वो मेरा नाम ले रहा है, और मेरे इस सब में फंसने से अगर किसी का फायदा है तो वो हरीश के दोस्त का, मतलब गौरव भैया का।
सर, गौरव के करंट मोबाइल नंबर को छोड़ के पिछले तीन महीने में उसके नाम से तीन अलग अलग नंबर्स लिए गए हैं, लेकिन सर इन नंबर्स के बारे में किसी को नहीं पता सिवाय एक नंबर के, जिस पे कॉल की भी गई है और जिससे कॉल आई भी है।
किसका नंबर है ये? आप लोग सोच रहे होंगे कि एक कड़ी मिसिंग है, एक बंदा नहीं है, है ना? वो जो बाबा अंडरग्राउंड हो गया था ना, वो जैसे ही सतह पे आया हमने दबोच लिया। करड़े
मैंने कुछ नहीं किया, मैंने मैंने कुछ मैंने
बोल बाबा, किसने दी थी सुपारी? बोल।
मुझे ये वकील साहब ने सुपारी दी थी बीस लाख रुपए की उस बुढ़े को टपकाने के लिए।
हाँ वकील साहब, अब तो गवाही भी है और कोर्ट जाने में काफी टाइम है। इतने डंडे पड़ेंगे ना, हर हड्डी चीख उठेगी। करड़े
सबकी जरूरत नहीं है सर। पापा को मारने की एक करोड़ की सुपारी मैंने दी थी। अगर जिंदा रहते तो अपने अय्याशियों से हमें बर्बाद कर देते।
चलो प्रॉपर्टी के लिए पापा की सुपारी दी, तन्वी को मार दिया, अमन को क्यों मरवाया?
और किसी को नहीं मरवाया मैंने। बाकी का तो इन दोनों को ही पता है, वकील साहब को और बाबा को, क्यों मरवाया लोगों को।
अरे मैं अरे झूठ बोल रहा है सर ये। मैं क्यों तन्वी को मारूंगा? मेरी क्या दुश्मनी थी उससे?
झूठ बोल रहे हैं ये लोग, इन्होंने मारा है।
ये झूठ बोल रहा है सर। सर
आप
हम्म
मैं मैं बताता हूँ, अमन को मैंने मरवाया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि उसके जरिए आप लोग मेरे पास पहुंचे।
बताओ, अमन जानता था तुझे?
हाँ, उस सिद्धू के साथ दो तीन बार मेरे आश्रम में आया था
बाबा, ये अमन है, मेरे से घोड़ा दबता नहीं है, मेरे हाथ कांपने लग जाता है, तो मेरे बदले ये मारेगा।
और उसने मुझे देखा था। मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था, इसलिए मैंने अपने एक चेले से अमन को मरवा दिया।
तन्वी को क्यों मरवाया?
तन्वी को मैंने नहीं मरवाया, उसके बारे में कुछ नहीं जानता। वो सिद्धू ने बताया था कि वो तो पहले से ही फार्म हाउस में मरी पड़ी थी।
बहुत टाइम खराब कर रहे हो तुम लोग, तोड़ो इनको।
सर तीनों को बहुत तोड़ा, लेकिन कोई भी कबूल नहीं कर रहा है।
तन्वी की सुपारी दी किसने?
सर, तन्वी की डेथ के एक वीक पहले अबॉर्शन का एक अपॉइंटमेंट बुक किया गया था तन्वी की गायनोकोलॉजिस्ट डॉक्टर स्वाति की क्लिनिक पे, और इस अपॉइंटमेंट के पंद्रह दिन बाद डॉक्टर स्वाति के अकाउंट में दस लाख रुपए डिपॉजिट कराए, और सर सेम सोर्स ने सेम डे पे किसी दूसरे बैंक अकाउंट में भी दस लाख रुपए पेमेंट किए।
सर, इन्होंने मुझे तन्वी का अबॉर्शन करने को बोला था, जिसके लिए इन्होंने मुझे दस लाख रुपए दिए थे। इंद्रजीत जी ने बोला था कि नारायण जी अपनी बेटी को लेके मेरे क्लिनिक आ जाएंगे, मुझे उसका अबॉर्शन करना है।
बाबा, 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 हम यहाँ क्यों आए हैं?
सनी ने कहा था यहाँ लेकर आने के लिए, मैं लेकर आ गया।
ठीक है, मैं उससे फोन करके देखती हूँ,
बेटा सुन, साहब चाहते हैं कि तू ये बच्चा गिरा दे।
अभी बताती हूँ।
मैं क्या करता साहब, इंद्रजीत साहब ने मुझे धमकी दी थी कि अगर तन्वी का एबॉर्शन नहीं करवाया तो वो तन्वी को जान से मार देंगे। तो डॉक्टर ने साहिबा ने मुझे बच्चे गिराने वाली गोलियां दी, मैंने धोखे से वो गोलियां उसे खिलाई और तन्वी का बच्चा गिर गया।
तो फिर मारा क्यों?
तन्वी को लग रहा था कि उसका बच्चा अपने आप गिर गया है, लेकिन उस दिन सच्चाई उसके सामने आ गई।
क्या ही है, क्या ही है बाबा? आप ही ने मुझे दवाई दी ना, आप ही की वजह से मेरा बच्चा गिर गया ना।
तन्वी देख देख बेटा मेरी बात सुन।
हाथ मत लगाइए मुझे, मैं सनी को जाकर सब कुछ सच सच बताने वाली हूँ। छोड़ेंगे नहीं हम आपको, पुलिस में जाएंगे हम लोग।
देख तन्वी मेरी बेटा, देख तू ये किसी किसी से कुछ नहीं कहेगी बेटा।
छोड़ूंगी नहीं मैं आपको, सजा तो आपको दिला कर ही रहूंगी, देख लीजिएगा आप।
तन्वी, मैंने तन्वी की जान बचाने के लिए उसका अबॉर्शन करवाया था, पर वो मुझे ही जेल भेजने की धमकी देने लगी। मैं इस बुढ़ापे में जेल नहीं जाना चाहता था। जब वो सनी को ये सब बताने के लिए फार्म हाउस पर गई तो मैं भी बैक डोर से फार्म हाउस में चला गया।
कैसे बाप हो, अपनी बेटी का यह हाल किया, शर्म नहीं आई? और तुम तन्वी के रेप की सजा तुम्हें मिले ना मिले, उसका षड्यंत्र करके गर्भपात करवाने की सजा जरूर मिलेगी। और तुम तो डॉक्टर हो ना, चंद पैसों के लिए ऐसा घिनौना काम किया तुमने, तुम्हारा करियर तो खत्म ही है।
रोते बिलखते वहां पर मंदिर के पास जो पेड़ है उसके नीचे देखा।
क्या हुआ बेटा, रो क्यों रहे हो? भूख लगी है? ये लो समोसा खा लो।
हमें उस बच्ची को देखकर सर बहुत तरस आने लगा, इसीलिए हमने डिसाइड किया और हम उसे अपने घर ले आए। मानती हूँ कि परी के आने के बाद मेरा परी से लगाव थोड़ा ज़्यादा हो गया था, लेकिन सर इसका मतलब ये नहीं है कि मैं नेहा से कम प्यार करती थी।
और नेहा तो अपने आप में रिजर्व रहने वाली लड़की थी। हमने उसका बोर्डिंग स्कूल में एडमिशन करवाया और वो खुद अपने मेहनत के बल पर अपने पैरों पर खड़ी हो गई, और इस बात के लिए वो हमारा दिल से एहसान मानती थी।
और शायद दिल से आपको माँ बाप नहीं मानती थी।
और खास बात यह सर कि अमनवानी कला केंद्र की एक और लड़की का वीडियो है उस साइट पे।
वीडियो ओपन करो,
ये लड़की अमनवानी कला केंद्र में डांस सीखती है। मैं इससे मिला भी था पर इसने कुछ बताया नहीं।
वीडियो पॉज करो, जरा नेक पे जूम करो, पता करो लड़की कौन है और कहाँ रहती है।
The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later.
Mummy.
हाँ,
स्नेहा कहाँ है? उसका फोन भी नहीं लग रहा है।
अरे वो कोई काम से बाहर गई हुई है। लेकिन तुम इतना घबरा क्यों रही है?
किस काम से बाहर गई है? कहाँ गई है वो?
कह रही थी उसने भी एक ऑडिशन दिया है, किसी सीरियल में रोल मिलने वाला है।
ऑडिशन? मम्मी आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया?
अरे उसी ने मना किया था।
कहाँ गई है मम्मी वो?
वो बोल रही थी किसी रोहित बोल के डायरेक्टर।
रोहित?
हाँ। अरे क्या हुआ, क्या हुआ Priya?
Excuse me, excuse me, Priya right?
अरे
हाँ, लेकिन सर अभी मैं आपसे बात नहीं कर सकती।
अरे
आप रुको, पहले बात करो।
हमें आपसे जरूरी बात करनी है। अमनवानी कला केंद्र में आप ही जाती थी?
हाँ सर, लेकिन मैं आपसे अभी बात नहीं कर सकती, मैं मुझे कहीं जाना है प्लीज।
पहले बात करो।
हमें आपसे जरूरी बात करनी, नेहा मर्डर केस के बारे में। नेहा के लाइव वीडियो में आप थी?
सर मैं आपको सब कुछ सच सच बता दूंगी, लेकिन अभी नहीं। मैं आपको सब कुछ बाद में बता दूंगी। अभी मेरी बहन।
क्या हुआ आपकी बहन?
और सर मानते हैं सर कि लड़के लोग को मजबूर करते थे पॉर्न वीडियो बनाने के लिए।
नेक्सस के बारे में तो हमें कुछ पता भी नहीं है सर। हमें पॉर्न वीडियो बनाने के बल्क में पैसे मिले थे सर। उसे साइट पे किसने डाला ये भी नहीं मालूम सर।
सर हमने जगह जगह पे अपना रिज्यूम डाला हुआ था सर नौकरी के लिए। फिर एक दिन ना हमारे पास फोन आया, हमको ना बल्क में पॉर्न वीडियो बनाने के लिए बोला।
आजकल हर लड़की हीरोइन बनना चाहती है सर, इसलिए हमने अमनवाड़ी कला केंद्र की लड़की को टारगेट किया और प्रिया फंस गई।
और ज्योति?
सर वो उसके तो पर निकल आए थे सर, वो नेहा से मिलने लगी थी।
वो तो हमें मालूम ही नहीं था सर कि वो जर्नलिस्ट थी, लेकिन ज्योति पे हमें शक होने लगा था सर। हमको लगा हमें पक्का फंसाने की प्लान कर रही है।
हाँ? और नेहा को नेहा को भी मारा है
सर हम तो खुद डर गए थे जब हमको पता चला कि वो जर्नलिस्ट है। हमने तो जो आदमी ने हमको पॉर्न वीडियो बनाने के लिए कंसाइनमेंट दिया था ना, हमने उसको भी बोल दिया सर। तो उसने बोला कि इसको बस उठा के ना थोड़ा सा डरा दो। तो सर खाली उसको डराने के लिए और ट्रैप करने के लिए ना सर एक हड्डी डाल दिया सर।
मैडम सुना है आप पॉर्न नेक्सस का पोल खोलने वाली है?
तुम कौन?
अरे खबरी समझ लीजिए मैडम। वैसे एक बात बताएं, वो जो हाईवे के पास जंगल है ना, कल तीन बजे वहां पे ओपन में एक पिक्चर बनने वाली है। बाकी आप खुद ही समझदार है मैडम, समझ जाइए।
और वो नेहा ज्योति से मिलने के बाद प्रिया से मिलने की कोशिश कर रही थी।
तुम लोगों ने नेहा को किडनैप करके कहाँ रखा था?
सर वो बॉस ने बोला था कि डी एफ रोड पे बॉस का एक गोदाम है।
कौन बॉस?
उसको कभी नहीं देखा है, खाली फोन पे बात होती थी सर।
तूने?
नहीं सर।
सर यहीं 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 पे लाए थे सर उसको, और सर यहीं पे छोड़ के गए थे।
सर कुछ नहीं।
इन दोनों का भरोसा नहीं कर सकते।
सर नेहा की लाश मिली हमें नदी के पास। अगर उन लोगों ने नेहा को यहाँ पे जिंदा छोड़ा तो क्या नेहा यहाँ से जिंदा बाहर गई? तो क्या किसी और ने उसका मर्डर कर दिया?
सर सर उन लोगों ने जिस बॉस का नंबर दिया था वो फेक I D का है।
ये बॉस जो भी है, उन दोनों का कहना है कि बॉस वही है जो पॉर्न साइट रन कर रहा था जिस पे ज्योति और प्रिया के वीडियो अपलोड हुए थे। और इनका यह भी कहना है कि उन्होंने नेहा को उसी के कहने पर किडनैप किया था।
सर मैंने इस जगह के बारे में पता किया है, डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी जिसपे एक एन जी ओ क्लेम कर रहा है, लेकिन सर नगर पालिका का कहना है कि सरकारी जमीन है।
क्लेम कौन कर रहा है?
Sir Sarvdeep N G O.
Shishupal ji.
जी
Sarvdeep N G O आपका?
जी हाँ, क्या हुआ वहाँ? माना कि उस जगह पे क्लेम कर रहे हैं, लेकिन वो जगह तो सालों से अबेंडन्ड है। अभी तक कोर्ट से मुझे उसका मालिकाना हक भी नहीं मिला है। उस जगह पर क्या होता है क्या नहीं, इसके बारे में हमें क्या मालूम।
ये लड़का?
जी मेरा बेटा है।
जरूरत पड़ी तो आपसे दोबारा मुलाकात होगी।
जी।
कौन साइट का ओरिजिन कहाँ पे है, किस कंट्री से ऑपरेट हो रहा है, इस बात का कोई हिंट नहीं मिल रहा सर। डार्क वेब है।
अगर उन लड़कों ने नेहा को जिंदा छोड़ दिया था तो मुमकिन है किसी और ने फायदा उठाकर नेहा को खत्म कर दिया।
सर सर उसने उसने मार दिया।
आराम से बताओ क्या हुआ, किसने मार दिया?
सर मैं मेरे बाप शिशुपाल ने उसे मार दिया।
नहीं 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 सर, मेरी बात सुनिए, मेरे बेटे की दिमागी हालत ठीक नहीं है सर।
तेरे बेटे की हालत तूने ऐसी की है, बचपन से उसको पीटता आया, तूने टॉर्चर कर करके उसको ऐसा बना दिया। सिर्फ बेटे को नहीं, तूने खुद की बेटी के साथ क्या क्या कुकर्म किया सब पता चल गया हमें। तेरे बेटे ने तेरी पूरी पोल खोल दी है। एन जी ओ की आड़ में तो पॉर्न साइट का नेक्सस चला रहा था ना तेरे ही कहने पर रोहित और संजय नेहा को जख्मी हालत में वहां छोड़ के गए थे और उसके बाद तेरी एंट्री वहां हुई।
सर।
अब अगर झूठ बोला तेरा सर फोड़ दूंगा।
मैं कभी अपनी पिंकी को बचा नहीं पाया, मुझसे बहुत दूर हो गई थी वो। और जब मिली तो मेरे बाप ने, I'm a loser sir, I'm a loser.
Pankaj, Pankaj।
Sir अजीब आयरनी है, नेहा बचपन से जिस बाप की जुल्म सहती रही, इतने सालों के बाद उसका सामना उसी से हुआ। उसकी सच्चाई सामने लाने से पहले ही वो।
कविता, नेहा के साथ जो बचपन में हुआ अभी भी कई मासूम बच्चियों के साथ हो रहा है, जहां उनके करीबी ही उन्हें अपनी हवस का शिकार बना रहे हैं। और अफसोसनाक बात यह है कि उन बच्चियों के अपने सच्चाई जानने के बाद भी या तो इस सच्चाई से मुंह फेर लेते हैं या फिर चुप्पी साधे रहते हैं।
और यह काफी चौंकाने वाला है सर कि अपनी ही बेटी को मोलेस्ट करने वाला शिशुपाल और भी कई लड़कियों की जिंदगी बर्बाद कर चुका था। उस साइट पे ऐसे हजारों वीडियो हैं।
शर्मा, ये शिशुपाल जैसे लोग तो इस गंदे तालाब की एक छोटी सी मछली है। ये डार्क वेब एक बड़ा समंदर जिसमें लाखों विक्टिम्स हैं। एक एक वीडियो के पीछे हजारों मासूम बच्चियों की चीखें दबी हुई हैं। शर्मनाक बात यह है कि लोग जाने अनजाने में ऐसे सस्ते मनोरंजन के लिए उन क्रिमिनल्स के लिए बड़ा बाजार पैदा कर रहे हैं।
ए, हट, हट, हट। निशा का रेप किया ना तूने, उसके बच्चे को मार दिया। बोल।
सर मैंने कुछ नहीं किया सर।
तो फिर किसने किया?
सर उस निशा का करा था है सब।
शादी कर ले।
शादी क्यों?
अरे प्यार करते हो ना, और अब हमारे बीच में इतना सब कुछ हो गया है तो शादी तो करोगे ना?
पागल हो गई है तू, दिमाग खराब हो गया तेरा। और ये शादी की बात कहाँ से आ गई बीच में? वैसे भी मैं रेडी नहीं हूँ इन सब चीज़ों के लिए अभी।
आओ ना।
सुधीर, क्या है ये सब?
माँ, मैंने शादी कर ली है।
क्या है, कौन है? बताया नहीं, अचानक शादी करके आ गया।
बेशक निशा ने मेरे भाई से शादी कर ली थी, मगर उसने फिर भी मेरा पीछा नहीं छोड़ा था।
इसीलिए मैंने दिल्ली ट्रांसफ़र ले लिया और यहाँ से चला गया। लेकिन पिछले साल जब मैं छुट्टियों में घर वापस आया तो।
I love you Naman.
Nisha क्या कर रही हो तुम? पागल हो गई हो?
घर में कोई नहीं है, टेंशन मत लो, किसी को पता नहीं चलेगा।
निशा तुम मेरे भाई की बीवी हो, समझी ना?
हाँ, तुम्हारे भाई की बीवी हूँ क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती हूँ और इसलिए मैंने उससे शादी की। समझ में आया तुम्हें?
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? निकल जाओ मेरे कमरे से अभी के अभी।
छोड़ूंगी नहीं तुम्हें, छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें, मैं छोड़ूंगी नहीं तुम्हें, तूने मुझे छोड़ने की हिम्मत कैसे की? हाँ?
झूठ बोल रहा है ना तू? तो फिर भागा क्यों?
सर क्योंकि क्योंकि उसने मुझ पर झूठा इल्जाम लगाया था इसलिए मैं भागा सर।
ये ऐसे नहीं बोलेगा, इसका अच्छी तरह से भरता बना।
सर प्लीज सर, मैंने कुछ नहीं किया सर, मैंने।
ठीक सर। हाँ। अनामिका के केस में कुछ इंपॉर्टेंट चैट्स मिले हमारी टेक्निकल टीम को। अनामिका किसी से चैटिंग कर रही थी। उस आईडी का आईपी एड्रेस निशा के घर में लोकेट हुआ है।
अनामिका और निशा का क्या कनेक्शन हो सकता है?
सर एक और इंपॉर्टेंट बात पता चली है।
क्या?
हाँ सर, अनामिका मेरी दोस्त थी और मैंने ही उसे बोला था निशा से चैटिंग करने के लिए नमन बनकर, क्योंकि मैं जानती थी कि नमन भैया निर्दोष हैं।
हमने तुम्हारे रिकॉर्ड्स चेक किए, तुमने डिपार्टमेंट से इलीगली अनामिका के आईपी एड्रेस से उसका घर का पता निकलवाया था, क्यों?
सर मैं वहां नमन को मारने गया था, लेकिन जब मैंने अनामिका को वहां देखा तो, तो मैं डर गया।
सॉरी सॉरी भाई, सॉरी भाई, सॉरी भाई, सॉरी।
क्या क्या क्या?
मुझे मम्मी के पास जाना, मुझे मम्मी के पास जाना।
अभी आ जाएगी मम्मी, अभी आ जाएगी।
मुझे मम्मी के पास जाना।
ये लो आपकी डोल से खेलो।
ये वाली नहीं, मुझे मेरी बोलने वाली डॉल चाहिए, मुझे मेरी बोलने वाली डॉल चाहिए।
बोलने वाली लाती कहाँ पे बताओ?
स्टोर रूम।
स्टोर में लेके आती हूँ, घबराना मत, मैं भी आ रही हूँ।
अब आराम से बताओ, बिना डरे, क्या हुआ था?
भाई ने मेरी ड्रेस खराब कर दी थी। मैं ना आपकी सिस्टर हूँ, गुनगुन। आप कितने क्यूट हो मेरे छोटे भाई।
छी, क्या कर दिया तुम्हें?
हाँ, फिर उसके बाद क्या हुआ?
मैं अपनी डॉल लेने स्टोर रूम में गई थी, मुझे वहां भाई दिखा था। भाई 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 क्या हुआ तुझे? भाई ये तो खून क्यों आ रहा है? और वो टीचर, उन्होंने मुझे कहा था कि अगर तुमने किसी को भी कुछ बता दिया ना तो वो मेरे साथ गलत काम कर देंगे, और मैंने उनकी बात नहीं मानी, इसलिए उन्होंने मेरे साथ।
बस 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 बेटा, शांत हो जाओ, घबरा मत।
बोल बोल,
बता दो सर, मैंने देखा गुनगुन के हाथ में खून लगा कैंची है, और मैंने इस बात से ब्लैकमेल करके गुनगुन का फायदा उठाना चाहता था सर। बस बाकी मैंने खून नहीं किया है साहब।
झूठ बोल रहा है ना तू? इसकी खाल उधेड़ दो।
मुझे माफ कर देना मुन्ना, इस जन्म में मैं तुम्हारी अच्छी माँ नहीं बन सकती, इसलिए तुम्हें जाना होगा।
और तो और तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स मिले स्टोर रूम के अंदर, और तुम्हारे चैट्स नमन के साथ। ये बच्चा हमारे बीच की प्रॉब्लम है, इस बच्चे को ही हमेशा के लिए खत्म कर देती हूँ। ये सारे चैट्स नमन के साथ किए थे तुमने। अब बोलो।
मैं नमन से बहुत प्यार करती थी, वो भी मुझसे बहुत प्यार करता था, लेकिन जब मैंने उसको शादी के लिए बोला ना,
दिमाग खराब हो गया तेरा। और ये शादी की बात कहाँ से आ गई बीच में? वैसे भी मैं रेडी नहीं हूँ इन सब चीज़ों के लिए अभी।
इसलिए मैंने उसके बड़े भाई सुधीर से शादी करी, लेकिन वो मुझसे दूर चला गया। जब वो छुट्टियों में वापस आया ना, उसने मुझे फिर से ठुकरा दी। मैं ये सह नहीं पाई और मुझे बहुत गुस्सा आया। फिर वो वो भाग गया। नमन के दूर जाने का बहुत दुख था मुझे, लेकिन मुझे उस पर बहुत गुस्सा था। और गुस्सा तो मुझे नीलिमा पर भी था। घर में सब उससे प्यार करते थे, कोई मुझसे ठीक से बात भी नहीं करता था। इसलिए उसे फंसाने के लिए मैं कैंची फेंकने के वक्त उसका फोन साथ ले गई थी। नमन को ढूंढने के लिए मैं उदय के करीब चली गई और इसी बीच में नमन मुझसे चैटिंग करने लगा। मुझे लगा नमन मेरी जिंदगी में वापस आ जाएगा और मैं जानती थी कि जब तक ये बच्चा इस दुनिया में है उदय मुझे छोड़ेगा नहीं।
मुझे माफ कर देना मुन्ना, इस जन्म में मैं तुम्हारी अच्छी माँ नहीं बन सकी, लेकिन इस जन्म में मुझे नमन चाहिए, इसलिए तुम्हें जाना होगा। लेकिन फिर अचानक नमन ने मुझसे चैट करना बंद कर दिया और गलती से मैंने नमन के बारे में उदय को बता दिया। उदय ने कहा कि वो नमन का पता लगाकर उसे जान से मार देगा।
तुम नमन से नहीं बल्कि अनामिका के साथ चैटिंग किया करती थी। अनामिका जो किरण की बेस्ट फ्रेंड है। किरण अनामिका के जरिए तुम्हारी सच्चाई सबके सामने लाना चाहती थी। अनामिका नमन बनकर तुमसे चैट किया करती थी और ये कहती थी कि सब कुछ छोड़कर अगर तुम मेरे पास आ गए तो मैं तुम्हें अपना लूंगी। तुम प्यार के लिए हर जगह भटकती रही, लेकिन ये भूल गई कि तुम्हारा बेटा और तुम्हारी बेटी तुम्हारा असली प्यार है। उन्हें कभी तवज्जो नहीं दी तुमने। लानत है तुम पर।
लेकिन माँ ने ही अंदर घुसने से मना कर दिया।
गौरी घर पे आती थी, फोन करती थी, तो उसको डिवोर्स क्यों चाहिए था?
नहीं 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 सर, वहीनी को डिवोर्स नहीं चाहिए था, वो तो दादा को चाहिए था।
क्यों?
वो बच्चा नहीं दे पा रही थी ना इसलिए। और जो सर आपने वो औरत देखी ना घर पे, उसका और दादा का चक्कर चल रहा है सर। सर वहीनी की बहन श्वेता और संजय दादा दोनों मिलकर उसे कन्विंस कर रहे थे कि तू डिवोर्स ले करके।
बोला था ना मैं, चला।
हाँ साहब, मैंने ये बात छिपाई आपसे कि गौरी उस रात यहाँ आई थी, लेकिन मैंने उसे घर में नहीं लिया।
क्यों?
पैसों के लिए आई थी वो यहाँ पर, ऐसे ही एक बार आई थी और गहने लेके चली गई। फिर उसके बाद हर महीने वो पैसे मांगने लगी मुझसे। अब इस बार पता नहीं क्या लूटने आई है, ये सोचकर मैंने उसे घर में नहीं लिया।
अरे तेरी बीवी थी, उसका हक था इस घर पे, उसको घर में लेता तो जान बच जाती उसकी।
साहेब बीवी थी मेरी, लेकिन सुनती उसकी बहन की थी, श्वेता की। ये डिवोर्स का आइडिया, ये पैसे हटने का आइडिया, ये श्वेता नहीं दिया था उसे। साहब मैं तो कहता हूँ ये श्वेता है ना, ये पैसों के लिए किसी की जान भी ले सकती है।
तू भी जान ले सकता है। हाँ, तेरा अफेयर चल रहा है ना नंदिनी के साथ?
नहीं नहीं साहब, मेरा और नंदिनी का कुछ नहीं है साहब, झूठ है ये सब।
जब
साहब किसने बताया आपको? मेरे भाई ने बोला होगा आपको। एक नंबर का शाना आदमी है वो। वो वो मुझे जेल में डालकर ये ये घर और प्रॉपर्टी हड़पना चाहता है। और शायद गंदी नजर भी थी मेरी बीवी पर। हाँ साहब, मैंने खुद देखा है उसे गौरी के कमरे में झांकते हुए। साहब मैं कहता हूं ना, ये शांतनु और श्वेता ये दोनों ने मिलकर किया ये कांड।
अपनी जान बचाने के लिए वो मुझे फंसा रहा है। मैं मैंने ज्वेलरी और पैसे मांगे थे, लेकिन वो वो गौरी के सेफ्टी के लिए और उसके फ्यूचर के लिए, और हर महीना नहीं, सिर्फ पहले दो महीने पैसे दिए, उसके बाद जब भी गौरी पैसे मांगती थी तभी कुछ ना कुछ बहाने बना के टाल देता था।
सत्रह साल, कितने सत्रह साल हो गए पुलिस की नौकरी करते हुए। बहुत लोग देखे हमने, बच्चे अपने माँ बाप को मार देते हैं प्रॉपर्टी के लिए। तो ऐसा तो नहीं कि पैसों के लिए आपने अपनी बहन को डिवोर्स लेने पर मजबूर कर दिया?
सर, गौरी के मरने से संजय को फायदा है, वो दूसरी शादी कर रहा है नंदिनी के साथ। मेरा क्या फायदा? मैंने तो अपनी बहन खोई है।
झूठ कितना भी आंसू बहा ले, सच सामने आ ही जाएगा।
सर हम लोग यहाँ खड़े हैं, यहाँ से सीधा जाके दाएं मुड़ेंगे तो ये संजय का घर लगता है और बाएं मुड़ेंगे तो श्वेता का घर है। और ये टी जंक्शन से बस स्टॉप दो किलोमीटर दूर है और श्वेता के घर से गौरी का ससुराल छह किलोमीटर दूर है।
पुलिस स्टेशन के बाहर के सी सी टी वी फुटेज के हिसाब से गौरी चलते हुए आई थी। इसका मतलब उसके साथ जो पहली बार रेप हुआ है वो पुलिस स्टेशन के आसपास ही हुआ है।
सर यहाँ दूसरी तरफ एक जंगल टाइप एरिया है, शायद उसे वो वहां लेके गया हो।
ये कार नेरवाड़ी टोल नाका क्रॉस करके आई, वहां का सी सी टी वी फुटेज check करो।
सर, गौरी की बॉडी हाईवे के पास मिली है और तब उसकी बॉडी पर कपड़े नहीं थे। इसका मतलब उसका रेप कहीं और हुआ है। रात भर उसको किसी और जगह पे रखा गया। सर, हमें वो लोकेशन ढूंढना पड़ेगा।
उसकी सीरियल डिटेल्स मिले?
सर अब तक नहीं मिले, लेकिन मैं अपडेट करता हूँ आते ही।
गौरी संजय के घर गई थी। ये संजय के घर वाले बहुत टेढ़े लोग हैं सर, एक दूसरे के ऊपर शक जाता रहा है। मुझे तो लगता है ना ये सब इनका ही किया धरा है। ये गौरी के मौत से संजय को फायदा हो सकता है।
अगर ऐसा तो फिर श्वेता पे भी शक जाएगा।
सर, एक रिक्शा वाला मिला है जिसने उस रात गौरी को देखा है।
साहब, कोंकण से आने वाली ट्रेन से मुझे भरपूर भाड़ा मिल जाता है, इसलिए मैं अपना रिक्शा लेकर स्टेशन गया था। अरे दीदी, क्या हुआ आपको? अंदर बैठिए, मैं आपको अस्पताल छोड़ देता हूँ।
गौरी को शीतल नगर कितने बजे ड्रॉप किया था तुमने?
दो बजे साहब।
सर, गौरी रात को नौ बजे पुलिस स्टेशन से निकली थी। पुलिस स्टेशन से शीतल नगर सिर्फ और सिर्फ बीस मिनट की दूरी पर है।
सर, इसका मतलब जब वो संजय के घर पहुंची तब उस पर फिर से रेप हो चुका था।
सर, गौरी की लास्ट सेलफोन लोकेशन मिली है, यहाँ से एक सौ साठ किलोमीटर दूर पर तालुका साटोई मानिक बाग पे।
एक सौ साठ किलोमीटर दूर?
Yes sir.
यहाँ कुछ तो गड़बड़ है सर।
गड़बड़ तो है खान। एक काम करो, तुम मानिक बाग पहुंचो।
Okay sir. Ganesh बाबू।
सर। हर्षा घर वालों के सबके सी डी आर निकालो, अरुण, संजय, श्वेता सबके।
सर, Yes sir.
जिस जगह तुमने गौरी को पिक किया था वो जगह याद है?
हाँ साहब।
हम्म बोलो।
साहब वो दीदी ना मुझे यहीं पर मिली थी, यहीं पर।
अच्छा, किधर से आई थी?
साहब मैं इधर से रिक्शा लेके आ रहा था तो वो दीदी इधर से आई और मेरे रिक्शे के सामने खड़ी हो गई।
सर हम लोग गांव से काफी बाहर आ चुके हैं। तुमसान मार्केट भी यहाँ से दो किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ पे कुछ खास बस्ती भी नहीं है, तो जो कुछ भी हुआ है वो इसी दो किलोमीटर की दूरी में हुआ है।
ये किसका है गोडाउन?
मालिक तो मुंबई में रहते हैं, ये किराए पे दिया है अन्ना को।
किसको?
गणेश भाऊ, लोकेशन तो यही है। कार आपकी है?
हाँ क्यों नहीं बेचनी है मुझे, जाओ यहाँ से। कहाँ कहाँ से आ जा।
इंस्पेक्टर खान अब बोलेगा बाईस अगस्त को तेरी कार कहाँ थी?
वो अब कोकन में गई थी एक काम से।
नंबर बोल तेरा।
Eight three six nine.
Ganesh भाऊ, ये नंबर साइबर को भेजो और चेक करो बाईस तारीख को भाई साहब खाना खाने के लिए कौन से कौन सी जगह पे रुके थे। तब तक मैं चाय पी लेता हूँ।
चाय?
चलो चाय तो पिला, आजा।
अन्ना किधर है?
उधर है सर।
हाँ?
पकड़।
क्या आप बता सकती हैं कि आप वहां से बच के कैसे निकली?
वो लोग शराब के नशे में बेहोश थे। मुझे मौका मिल गया और मैं वहां से भाग निकली। भागते भागते मैं मेन रोड तक पहुंची और बेहोश हो गई। जब मेरी आंख खुली तो मैं यहाँ हॉस्पिटल में थी।
प्राची को जहां हेल्प मिली उस जगह के आसपास छानबीन करो और पता करो कि उसे कहां बंधक बनाया गया था। हो सकता है कि वो जगह आसपास ही हो।
वो गाड़ी राजीव की गाड़ी लगती है।
ये देखिए क्या मिला।
फोगाट, गाड़ी को फॉरेंसिक के लिए भेजो। सर सर ये रही शरावत फैमिली की detail forensic report sir. But sir उसका शू साइज नौ नंबर नहीं है, उससे कम है।
सर फिर तो क्लियर है, इस पूरे कांड को अनमोल और सुषमा ने मिलकर के अंजाम दिया। किसी को कोई शक ना हो, सुषमा ने मर्दों वाले जूते पहने।
काफी कुछ भुगता है दोनों ने, तो अब शायद चुन चुन के बदला ले रहे हैं।
सर सुकेश का पता चल गया, वो एक ट्रक में बेहोश मिला है।
तुम बता सकते हो कि तुम शेरावत के घर गोद भराई के दिन कैसे पहुंच गए और तुम्हें वहां कैसे पकड़ लिया गया और क्यों पकड़ लिया गया?
सर दरअसल मेरी माँ ने मरने से पहले बताया था कि मेरा बाप केसरलाल है, जिसने मेरी माँ का इस्तेमाल किया और दर दर की ठोकर खाने के लिए छोड़ दिया। मैं इसी बात का पता लगाने गया था, पर सर वहां पकड़ा गया सर।
ठीक है, लेकिन तुम वहां से निकले कैसे?
अचानक रात को सब वहां से गायब हो गए। मौका देके मैं वहां से भाग गया सर।
खून होने से पहले या खून होने के बाद?
क्या खून? कौन सा खून सर?
तुम्हें नहीं पता? पूरे शेरावत परिवार का खून हो गया?
नहीं सर, लेकिन सुन के सुकून मिला। मेरी माँ की बद्दुआ लग गई सबको। पर, पर सर इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है।
तो फिर तुम छुपते क्यों फिर रहे हो?
विशाल और अर्जुन से बचने के लिए।
सर इन मजदूरों को इस लड़की की लाश मिली इस बोरी में सर। मैंने लड़की की बॉडी चेक की सर, शायद बलात्कार हुआ है और बलात्कार के पहले इसे बहुत मारा पीटा भी गया है।
एज पर your orders मैंने दिल्ली सेंट्रल जेल में अनु के पेरोल को काउंटर चेक किया सर, किसी और ने किया था। ये रहे उसके पेपर्स।
मुझे सारे रिपोर्ट्स चाहिए। इस क्राइम से रिलेटेड तमाम फोटोग्राफ्स, तमाम वीडियोस मेरे डेस्क पे राइट now.
Yes.
और सुषमा की लाश को उसकी मां तक पहुंचाओ और चारों तरफ तैनात रहो।
जी सर।
ठीक है
सर ये कुछ खास नहीं है। राजीव की गाड़ी में एक पार्सल मिला हुआ था, उस पर ये लगा हुआ था सर। ऑनलाइन ऑर्डर करने वाली कंपनी का है।
कि जिस भी कंपनी का है उससे कांटेक्ट करो। कोई भी क्लू नजरअंदाज नहीं होना चाहिए।
Right sir.
मेरी बेटी सुषमा।
तेरा दुख मैं समझ सकती हूँ।
वकील साहब, आप कानूनी तरीके से जवाब देंगे या फिर हम पुलिसिया तरीके से पूछें?
सर
हम्म
सर राजीव की कार से जो टेप मिला था उसे जब चेक किया तो पता चला वो टेप एक पार्सल के साथ आया था।
ये तो बोल सकता नहीं, तो मुन्ना तुम बोलो, मेरे पास पेशेंस बहुत कम है।
तीन तारीख की रात अन्नू मेरे पास आया और वो बताया कि उसे पेरोल मिल गई है और ये पेरोल शेरावत से बदला लेने में इस्तेमाल करना चाहता था। वैसे भी उसे आजीवन कारावास मिली हुई है, एक बार शेरावत से बदला ले ले फिर वो ये काम छोड़ देगा। मैं भी उसके साथ पंचकुला आया, आखिर पुराना दोस्त हूं ना। जब हम पंचकुला आए तो पता चला कि प्राची की गोद भराई है और उसके घर में बहुत गहमा गहमी है। फिर हम लोगों ने अपना प्लान अगले दिन के लिए टाल दिया और अगले दिन हत्याकांड और सुषमा और प्राची के किडनैप की खबर मिली तो हम लोग चौंक गए। अनु बहुत परेशान हो गया था। शेरावत परिवार की मौत का इसे कोई अफसोस नहीं था, लेकिन सुषमा को लेके बहुत परेशान था। बाद में सुषमा की मौत की खबर मिली।
इस खेल के असली खिलाड़ी कौन है, मिलना चाहोगे? तुम्हारे एडवोकेट ने सब कुछ सच सच बता दिया है।
अब तुम हमें बताओ कि तुमने अनु को पेरोल देने की मेहरबानी क्यों की?
इसीलिए ना, ताकि सारा खेल तुम रचो और ठीक रहा इन दोनों के सर पर फोड़ दिया।
वैसे तुम दोनों ने बड़ी प्लानिंग के साथ ये खेल रचा था।
पर अफसोस, जिस ऑनलाइन साइट से तुमने अपने जूते ऑर्डर किए थे उसकी रिसीट हमें मिल गई। वही जूते पहन के तुमने खून किया था ना?
शुरू हो जाओ, चलो।
माँ ने मुझे बता दिया था कि बाबूजी ने सारी जायदाद उस बेवकूफ़ अर्जुन के नाम पे कर दी है, जबकि उसकी असली उत्तराधिकारी मैं बन सकती थी। इसलिए मैंने बाबूजी से बात की।
हमने तुम्हारी शादी में बहुत दहेज दिया है।
मगर बाबूजी,
देखो प्राची, धंधा और प्रॉपर्टी बेटों के लिए होती है, बेटियों के लिए नहीं।
ये सुन के प्राची को बहुत गुस्सा आ गया। हमें पता था कि अर्जुन काबिल नहीं है, फिर भी
सुषमा के साथ हो रहे अत्याचार के बारे में मैं सब जानती थी। मैं क्या, पूरा घर जानता था। और अनमोल, अनमोल के साथ जो हुआ उससे भी सब वाकिफ थे।
फिर दिल्ली जाके अनमोल को ढूंढा और उसे पेरोल में निकाला।
मैं जानती थी कि वो वापस आएगा बदला लेने के लिए, और वो आया भी। राजीव ने भी बहुत मार खाई। इन्होंने ही जोर डाला कि हम आपको बता दें ताकि हमारी अलाबाई पे कोई शक ना करे। उसी दौरान मेरा मिसकैरेज हो गया और मैं घर वापस आ गई ताकि सबको मुझसे सहानुभूति हो, शक नहीं।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.